उत्तर प्रदेश में 2017 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड जीत हासिल की थी। उसके बाद उन्होंने उत्तर प्रदेश का मुखिया योगी आदित्यनाथ को, यानी कि मुख्यमंत्री बनाया था योगी आदित्यनाथ को। फिर उन्होंने एक ऐसी योजना शुरू की जिससे सीधे तौर पर गरीबों और जरूरतमंदों का जुड़ाव था। शुरू में ये योजना तो दमदार तरीके से चली, लेकिन आगे चलकर भ्रष्टाचारियों ने इस योजना में ऐसी सेंध लगाई कि मुख्यमंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट बिल्कुल मजाक बनकर रह गया। नमस्कार, आदाब, आप CIB India news देख रहे हैं। आज हम आपको एक ऐसे भ्रष्टाचार की कहानी दिखाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर और कितना गिरेंगे लोग। यूपी के महाराजगंज में सामूहिक विवाह योजना में भाई बहन ने ही ले लिए सात फेरे। वजह जानकर आप अपना माथा पकड़ लेंगे। दरअसल यूपी के महाराजगंज जिले से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने अधिकारियों समेत सभी को चौंका कर रख दिया है। इसमें सीधे तौर पर अब सरकार की किरकिरी हो रही है। यहां सरकार की तरफ से मिलने वाले अनुदान के लिए सामूहिक विवाह योजना के तहत भाई बहन ने ही शादी कर ली और सात फेरे भी ले लिए। उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में लगातार फर्जीवाड़े के मामले सामने आ रहे हैं। यूपी के महाराजगंज से एक ऐसा ही मामला सामने आया है जिसने अधिकारियों समेत पूरे सिस्टम को झकझोर कर रख दिया है। यहां सरकार की तरफ से मिलने वाले अनुदान के लिए भाई बहन ने ही शादी कर लिया है, सात फेरे भी ले लिए हैं। जैसे ही भाई बहन की शादी का मामला सामने आया, अधिकारियों के हाथ पैर फूल गए। बीडीओ ने फौरन आरोपी भाई बहन से अनुदान का सारा सामान वापस मंगवा लिया और इस योजना के तहत मिलने वाली आर्थिक सहायता पर भी फौरन रोक लगा दी गई। फिलहाल इस पूरे मामले की जांच की जा रही है। सामूहिक विवाह योजना के अनुदान के चक्कर में हुई भाई बहन की शादी ने सभी को सन्न कर दिया है। किसी को यकीन ही नहीं आ रहा है कि अनुदान के लिए कोई ऐसी भी हरकत कर सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के तहत बीते 5 मार्च को 38 जोड़ों का विवाह करवाया गया था। इस दौरान लक्ष्मीपुर क्षेत्र में एक गांव की रहने वाली युवती ने भी अपना पंजीकरण करवाया। बताया जा रहा है कि युवती की शादी एक साल पहले ही हो चुकी थी। आरोप है कि बिचौलिए ने युवती को फिर से शादी करने के लिए तैयार कर लिया। इसके लिए एक लड़का भी तय कर लिया गया था, मगर जिस दिन ये शादी होनी थी वह युवक कहीं बाहर चला गया और वापस नहीं आया। ऐसे में बिचौलियों ने कमीशन के चक्कर में युवती की शादी उसके ही भाई से करवा दिया और दोनों के साथ फेरे भी करवा दिए। बता दें कि जैसे ही मामला सामने आया, फौरन अनुदान में दिए गए सामान को वापस मंगवाया गया। इसके साथ ही जोड़े को मिलने वाली पैंतीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता पर भी रोक लगा दी गई। इस मामले से हड़कंप मचा हुआ है।
आपको यह भी बता दें कि कोई पहला मामला नहीं है कि जब इस तरह की घटना इस योजना से जुड़े हुए कार्यक्रम के दौरान देखने को मिली है। अभी कुछ दिन पहले ही कुशीनगर जिले में सामूहिक शादी के दौरान दुल्हन के तौर पर रजिस्टर्ड महिलाओं का पेटीकोट ही गायब हो गया था, जिस पर खूब बवाल मचा था, खूब हो हल्ला हुआ था। ऐसे ही एक मामले में बलिया जिले में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में फर्जीवाड़ा करने वाले सहायक विकास अधिकारी भानु प्रताप और लिपिक रविंद्र गुप्ता को निदेशक समाज कल्याण ने निलंबित किया था। विकासखंड मनियर में 25 जनवरी को आयोजित मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह समारोह में पाँच सौ अड़सठ कन्याओं का विवाह संपन्न कराया गया था। उसी दिन नौ विवाहिताओं द्वारा दोबारा सामूहिक विवाह समारोह में बैठने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा। इसके बाद तो हड़कंप मच गया। इस मामले में कई लोग सस्पेंड हुए थे। इसी तरह के एक और मामले में जानकारी सामने आई कि कुछ शादियां तो दूल्हे के बगैर ही करवा दी गई थी, जबकि कुछ में दिहाड़ी मजदूरों को मजदूरी का लालच देकर उन्हें दूल्हा बनाकर फर्जीवाड़ा करने के आरोप लगे। अब आप ही बताइए, अधिकारी से लेकर जनता तक जब लूट में लगी हो तो कैसे बदलेगा उत्तर प्रदेश और कैसे बदलेगा भारत? आप क्या सोचते हैं इस घटना पर, इस फर्जीवाड़े पर दोषियों के खिलाफ कैसी कार्रवाई होनी चाहिए, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।
cib india news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।